अब हिमालय से निकलने वाली हम तीसरे प्रमुख नदी तंत्र ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र के विषय पर बात करते हैं। ब्रह्मपुत्र नदी में भी हम देखेंगे इस रिवर सिस्टम में ब्रह्मपुत्र नदी मुख्य नदी है और इससे मिलने वाली और अन्य सहायक नदियाँ हैं जो मिलकर एक सिस्टम या एक तंत्र का निर्माण करती है। ब्रह्मपुत्र नदी जो है वो इसका प्रवाह चार देशों में है, चीन, भूटान, भारत और बांग्लादेश। अब इसके बाद हम देखेंगे कि ब्रह्मपुत्र नदी की उत्पत्ति भी जैसे सिंधु नदी की उत्पत्ति मानसरोवर झील के निकट हुई थी, ठीक इसी प्रकार मानसरोवर झील के पश्चिम से उत्पत्ति हुई थी सिंधु नदी की, लेकिन ब्रह्मपुत्र नदी की जो उत्पत्ति है वो मानसरोवर झील के पास ही उसके पश्चिम में, इसके पूर्व की तरफ जो है ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम होता है। और मानसरोवर झील के निकट एक चेमा युंगडुंग, चेमा युंगडुंग ग्लेशियर है, यहाँ से ब्रह्मपुत्र नदी ओरिजिनेट होती है, इसकी उत्पत्ति होती है। और उत्पत्ति से, उत्पत्ति स्थान से लेकर ये नदी जो है वो पश्चिम से पूर्व की तरफ लगभग 1100 किलोमीटर में प्रवाहित होती है। और ये 1100 किलोमीटर में ये हिमालय के समानांतर बिल्कुल पश्चिम से पूर्व की तरफ ही प्रवाहित होती है और उसके बाद ये दक्षिण की ओर एक तीखा मोड़ बनाती है, बहुत तीव्र मोड़ बनाती हुई भारत का जो पूर्वी छोर है, जहाँ पर अरुणाचल प्रदेश के पास नामचा बरवा के निकट ये तीखा मोड़ बनाती हुई भारत में प्रवेश करती है। और यहीं पर ये हिमालय को काटती हुई एक गहरे कैनियन का भी निर्माण करती है। बच्चों, इस ब्रह्मपुत्र नदी के विषय में हमने पहले भी चर्चा की कि जैसे सिंधु नदी एक पूर्ववर्ती नदी है, गंगा एक पूर्ववर्ती नदी है, ठीक इसी प्रकार वृहद हिमालय के लिए ब्रह्मपुत्र नदी भी एक पूर्ववर्ती नदी है। मतलब वृहद हिमालय की उत्पत्ति से पहले से ही ये नदी जो है वो प्रवाहित हो रही है। अब यहाँ पर हमने देखा कि ये दक्षिण की ओर हिमालय को काटती हुई नामचा बरवा के निकट एक तीखा मोड़, या मैं कहूँ कि यू टर्न बनाती हुई दक्षिण की ओर मोड़ रही है। तो ये तीखा मोड़ किसके कारण है? इसके ब्रह्मपुत्र नदी के तीखा मोड़ बनाने के पीछे इसका भूवैज्ञानिक कारण है। मतलब यहाँ पर हिमालय का जो झुकाव है, एक अक्षीय झुकाव जो है हिमालय बनाती है, जिसके कारण बिल्कुल नामचा बरवा पर्वत के पास ही इस पिक्चर से आप बहुत अच्छी तरह से देख पा रहे होंगे और समझ पा रहे होंगे कि कैसे ब्रह्मपुत्र नदी जो है वो पहले पूर्व की तरफ प्रवाहित हो रही थी, फिर जैसे ये पर्वत बीच में आता है, हिमालय पर्वत की चोटी बीच में आ रही है, तो वो एकदम यू टर्न बनाकर एक तीखे मोड़ के साथ दक्षिण की तरफ मुड़ जाती है और इसके बाद ये अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है।
जैसे ही ब्रह्मपुत्र नदी अरुणाचल में प्रवेश करती है तो अरुणाचल प्रदेश में इसे दिहांग के नाम से जाना जाता है। वहाँ पर पहले नदी का नाम जब तिब्बत में थी, जहाँ से ये ओरिजिनेट हो रही थी, वहाँ से लेकर भारत में प्रवेश करने तक, मतलब तिब्बत में इसे सांगपो के नाम से जाना जाता है और जैसे ही ये भारत के अरुणाचल में आती है तो इसका नाम हो जाता है दिहांग। अभी इसका नाम ब्रह्मपुत्र नहीं पड़ा है, आपको ये ध्यान में रखना है। फिर जैसे ही ये यू टर्न बनाती हुई अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है तो पसीघाट के पास हम देखेंगे कि पसीघाट के पास ही सदिया नगर में दिबांग और लोहित, ब्रह्मपुत्र नदी की दो महत्वपूर्ण सहायक नदियाँ हैं, दिबांग और लोहित। ये पसीघाट के पास सदिया नगर की, सदिया नगर के निकट ही ये दोनों नदियाँ जो हैं ये इस दिहांग नदी में मिल जाती है, क्योंकि अभी इसका नाम तो ब्रह्मपुत्र पड़ा ही नहीं है। अभी हम इसे किस नाम से जान रहे हैं? दिहांग के नाम से। और जैसे ही ये दोनों सहायक नदियाँ दिहांग से मिल जाती हैं तो उसके बाद ये असम घाटी में प्रवेश करती है और वहाँ पर इसे ब्रह्मपुत्र के नाम से जाना जाता है। तो असम घाटी में प्रवेश करने के बाद यहाँ पर इसकी और भी अन्य सहायक नदियाँ मिलती हैं, जैसे सुबनसरी है, धनसिरी है, कपिली, मानस। ये इस ब्रह्मपुत्र की और अन्य महत्वपूर्ण सहायक नदियाँ हैं दिबांग और लोहित के अलावा। फिर हम देखेंगे कि इसमें इसी घाटी में, असम की घाटी में ये नदी जो है वो एकदम एक गुम्फित जल मार्ग बनाती हुई प्रवेश करती है या गुम्फित जल मार्ग बनाती है। अब ये गुम्फित जल मार्ग क्या हो गया, जिसे हम ब्रेडेड स्ट्रीम भी कहते हैं। क्या होता है कि जब ब्रह्मपुत्र सांगपो के नाम से तिब्बत में प्रवाहित होती है तो ये एक सिंगल रिवर होती है, इसमें जल की मात्रा उतनी अधिक नहीं होती। लेकिन जैसे ही ये अरुणाचल में प्रवेश करती है दिहांग के नाम से और एक तीखा मोड़ बनाती हुई दक्षिण की तरफ मुड़ती है, तो जैसे ही भारत में प्रवेश करती है, हमें पता है ये पूरा पूर्वोत्तर राज्य वाला जो हिस्सा है भारत का, ये बहुत अधिक वर्षा वाला, घने वनाच्छादित क्षेत्र वाला क्षेत्र है। तो हम ये देखेंगे कि भारत ही नहीं विश्व की भी सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र यही है। तो यहाँ पर बहुत अधिक वर्षा के कारण भी और चूँकि ग्लेशियर से तो आ ही रही है और साथ ही इसमें बहुत सारी नदियाँ जो हैं, अन्य सहायक नदियाँ भी इसमें मिल जाती हैं, तो इसके कारण इसमें पानी की मात्रा बहुत अधिक हो जाती है, जल का आयतन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और इसके साथ ही साथ हम देखेंगे कि ये पहाड़ी क्षेत्र से नीचे की तरफ आ रही है कटाव करके, तो इसमें अवसाद की मात्रा भी, आ, सिल्ट, गाद, ये अवसाद की मात्रा भी बहुत ज़्यादा होती है और जिसके कारण ये अवसाद जैसे ही इस घाटी वाले क्षेत्र में प्रवेश करती है तो वो अवसाद जो है वो, आ, जमा कर दिए जाते हैं, जिसके कारण इस ब्रह्मपुत्र नदी का जो स्ट्रीम है, इसकी जो धारा है वो कई शाखाओं में बंटती हुई बहती है, फिर से मिल जाती है और फिर बंटती है। तो इसे हम क्या कहते हैं, किसी एक नदी की जो स्ट्रीम होती है, उसकी जो धारा होती है, जल की धारा होती है, वो अवसादों के उसके जमाव के कारण जब कई शाखाओं में बढ़ती है और फिर से आ, किसी एक जगह मिल जाती है तो हम इसे ब्रेडेड स्ट्रीम या गुम्फित जलमार्ग कहते हैं। और इसी अवसादों के बहुत वृहद मात्रा में जमाव के कारण हम देखेंगे कि यहाँ पर बहुत सारे नदी द्वीप भी जो हैं वो देखने को मिलते हैं। और बच्चों, क्या आपको पता है विश्व का सबसे बड़ा नदी नदी द्वीप जो है, जिसे हम माजुली नदी द्वीप कहते हैं, उसकी स्थिति भी यहीं पर है और जो ब्रह्मपुत्र नदी के द्वारा बनाया गया है। द्वीप मतलब हमको पता है कि द्वीप क्या होता है, एक ऐसा भूखंड जिसके चारों ओर जल ही जल हो। तो नदी द्वीप कह रहे हैं, मतलब ऐसे तो द्वीप की स्थिति हमको सागर या महासागर में देखने को मिलती है, लेकिन जब हम नदी द्वीप कहते हैं तो नदी द्वीप का मतलब होता है कि बीच में अवसादों के जमाव, अवसादों का जमाव इतना अधिक हो जाता है कि एक वो वहाँ पर लोगों का रहना भी जो है वो शुरू हो जाता है, अवसादों की स्थिति जो है वो बहुत अधिक हो जाती है, एक भूखंड का वो आकार ले लेता है, लेकिन उसके चारों ओर जो है वो नदी का जल विद्यमान रहता है। तो इसे हम क्या कहते हैं, नदी द्वीप। और हमने देखा ना कि ब्रह्मपुत्र इस घाटी में एक गुम्फित जल मार्ग बनाती हुई चलती है और ये ब्रेडेड स्ट्रीम या गुम्फित जल मार्ग जो है वो उसके अवसादों की बहुत अधिक मात्रा में जमाव के कारण होता है, जिसके कारण इस नदी द्वीप का निर्माण हुआ है, या ऐसे ही और अनेक छोटे-छोटे नदी द्वीप हमको इस घाटी में देखने को मिलते हैं। इसके बाद हम देखेंगे कि ब्रह्मपुत्र नदी जो है वो धुबरी शहर, शहर तक जो है पश्चिम की तरफ फ्लो करती है और धुबरी शहर के बाद यहाँ तक ये पश्चिम की ओर प्रवाहित हुई और फिर ये गारो पहाड़ी से मुड़कर दक्षिण की ओर मुड़ती है और बांग्लादेश में प्रवेश कर जाती है। गारो खासी से इसका मोड़ बनता है दक्षिण की तरफ और ये बांग्लादेश में प्रवेश करती है। और बांग्लादेश में हमने अभी पहले ही गंगा अपवाह तंत्र में बात की थी कि ब्रह्मपुत्र नदी को बांग्लादेश में जमुना के नाम से जाना जाता है। और मैं आपको फिर से याद दिला दूं कि गंगा नदी को पद्मा और ब्रह्मपुत्र नदी को जमुना।
और यहीं पर गंगा नदी, जिसे यहाँ पर पद्मा के नाम से जाना जा रहा है, और जमुना, ये दोनों धाराएँ जो हैं वो मिलती हैं और ये दोनों संयुक्त धारा पद्मा और जमुना की जो है वो मेघना के नाम से जानी जाती है। और ये मेघना स्ट्रीम, मतलब ये दोनों संयुक्त धारा जो है वो जाकर फिर बे ऑफ बंगाल में, बंगाल की खाड़ी में जाकर मिल जाती है। और डेल्टा के विषय में तो हमने इसके पहले चर्चा की ही थी जब हम गंगा नदी का अपवाह तंत्र पढ़ रहे थे कि दोनों संयुक्त नदियां मिलकर वहां पर एक विशाल सुंदरवन का डेल्टा का निर्माण करती है और डेल्टा बनाती हुई फिर ये अंत में बंगाल की खाड़ी में जाकर गिर जाती है। बच्चों, ये हो गई ब्रह्मपुत्र नदी अपवाह तंत्र की बात। हमने देखा हिमालय से ये जो तीन प्रमुख नदियां मिलती हैं, इनके एक अलग-अलग रिवर सिस्टम की भी हमने बात की। अब हिमालय की नदियों के बाद हम चर्चा कर लेते हैं प्रायद्वीपीय भारत की नदियों पर। अंतर को हमने पहले भी और पढ़ा है कि हिमालय से निकलने वाली नदियां और प्रायद्वीपीय भारत की नदियों में क्या अंतर देखने को मिलता है। फिर भी एक थोड़ी सी चर्चा हम यहाँ पर कर लेते हैं। प्रायद्वीपीय भारत की जितनी भी अधिकतर नदियां हैं वो पश्चिमी घाट से ओरिजिनेट होती हैं या उनकी उत्पत्ति पश्चिमी घाट से होती है। यहाँ पर मानचित्र में आप देख पा रहे होंगे कि बीच में, मध्य भाग में आपका प्रायद्वीपीय पठार है और प्रायद्वीपीय पठार के एकदम पश्चिमी हिस्से में उत्तर से लेकर दक्षिण तक पश्चिमी घाट की स्थिति है। और पश्चिमी घाट के यदि हम उत्तर पूर्व की तरफ आ जाएं तो हमको एक मध्यवर्ती उच्च भूमि देखने को मिलती है। तो प्रायद्वीपीय पठार का जो एक सामान्य ढाल है वो पश्चिम से पूर्व की तरफ है। इसीलिए हम देखेंगे कि प्रायद्वीपीय भारत की जो अधिकतर नदियां हैं उनकी उत्पत्ति पश्चिमी घाट से हुई है और पठार का जो ढाल है वो पश्चिम से पूर्व की तरफ होने के कारण यहाँ की अधिकतर नदियां, सभी नहीं, अधिकतर नदियां जो हैं वो बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। अब सभी नहीं कह रहे हैं, मतलब जैसे कि इसकी जो और दो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी जो हमने बात, हम आगे और भी चर्चा करेंगे, जैसे नर्मदा है, ताप्ती है, और पश्चिमी घाट के पश्चिम की तरफ जिन नदियों की उत्पत्ति होती है, जैसे आ, हम बात कर लें गोवा के जुआरी, मांडवी की, आ, मांडवी नदी की बात, या केरल में पेरियार नदी, ऐसी ही और अनेक, कर्नाटक में आ, नेत्रवती, शरावती, बहुत अन्य छोटी और नदियां हैं जो अपना जल जो है वो अरब सागर में गिराती हैं या उनका प्रवाह जो है वो पश्चिम की तरफ होता है। लेकिन हम अधिकतर नदियों की बात कर रहे हैं कि ये अपना जल बंगाल की खाड़ी में गिराती हैं, पूर्व की ओर प्रवाहित होती हुई।
हमें मालूम है कि प्रायद्वीपीय पठार जो है वो एक प्राचीन स्थिर भूखंड है, जो हमने पहली क्लास में पढ़ा था ना, जब हम प्राकृतिक स्वरूप की बात कर रहे थे कि ये गोंडवाना लैंड का एक हिस्सा है, तो हमें पता है कि ये सबसे प्राचीन भूखंड है। इसके बाद जो हिमालयी नदियां हैं इनकी तुलना में ये से यहाँ से जो निकलने वाली नदियां हैं, चाहे वो कृष्णा हो, कावेरी हो, गोदावरी नदी हो, ये सभी जो हैं वो पुरानी है या हम कहें प्रौढ़ावस्था या अपने मैच्योर स्टेज में आ चुकी हैं, इसलिए ये घाटी का निर्माण नहीं करती। और चूंकि एक पठारी क्षेत्र से ये प्रवाहित हो रही है और साथ ही हम देखेंगे कि इनका मार्ग भी जो है वो छोटा है। हिमालयी नदियों की तुलना में इन नदियों का मार्ग बहुत छोटा है। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर स्पेस भी आपको, जहाँ जो भी नदियाँ इस क्षेत्र से प्रवाहित होंगी वो एक छोटे मार्ग से प्रवाहित होंगी, तो इसके कारण यहाँ पर इस नदी में मोड़ भी न, मोड़ या विसर्प जो है वो नहीं बनते हैं, इनकी कमी देखने को मिलती है। इनका मार्ग जो है वो प्रायः एक निश्चित मार्ग से ये प्रवाहित होती हैं। हमने देखा था जब हम, हम हिमालयी नदियों को पढ़ रहे थे तो ये मार्ग बदलने के लिए कुख्यात हैं हिमालयी नदियां जो हैं। और स्पेशली हम यदि एकदम पूर्वोत्तर क्षेत्र में आ जाएं तो वहाँ पर नदियाँ जो हैं वो अवसादों के जमाव के कारण अपना मार्ग जो है वो परिवर्तित करती रहती हैं, जिसके कारण बहुत ज़्यादा वहाँ पर लॉस होता है, नुकसान होता है या बाढ़ के प्रकोप का सामना उस क्षेत्र को करना पड़ता है। लेकिन प्रायद्वीपीय भारत की जो नदियाँ हैं उनका मार्ग प्रायः सुनिश्चित है। इसके साथ ही मौसमी है, क्योंकि हिमालयी नदियों में हमने देखा था कि वहाँ पर जल का सोर्स जो है वो ग्लेशियर्स भी था, हिम के पिघलने से भी गर्मी के मौसम में उन्हें जल की प्राप्ति होती थी और वर्षा के ऋतु में, वर्षा के मौसम में हम देखेंगे कि बारिश का जल या वर्षा का जल प्राप्त होता है। लेकिन प्रायद्वीपीय भारत की नदियों में हम देखेंगे कि यहाँ पर जल के सोर्स का एकमात्र जो साधन है वो आपका बारिश का जल है जो वर्षा ऋतु में मिलता है। उसके बाद प्रायः ये नदियां जो हैं वो ग्रीष्म ऋतु में सूख जाती हैं। तो हमने देख लिया। अब आगे हम एक-एक करके जो मुख्य नदियां हैं जैसे गोदावरी है, कृष्णा है, कावेरी है, महानदी और इसके साथ ही साथ नर्मदा और ताप्ती, इन मुख्य नदियों पर हम एक-एक करके चर्चा करते हैं। तो आइए हम बात करते हैं नर्मदा नदी पर। नर्मदा नदी जो है इसका उद्गम मैकल पर्वत श्रेणी की अमरकंटक चोटी से होता है। ये आप मानचित्र में बहुत अच्छी तरह से देख पा रहे होंगे। इस नदी की जो कुल लंबाई है वो 1312 किलोमीटर, 1312 किलोमीटर है और इसका कुल अपवाह क्षेत्र जो है वो अंठानवे हजार सात सौ पंचानवे वर्ग किलोमीटर है, nine eight seven nine five square kilometre total उसका ड्रेनेज जो एरिया है। इस टोटल ड्रेनेज एरिया में भी हम देखेंगे कि इसका जो सर्वाधिक हिस्सा है ये मध्य प्रदेश में पड़ता है, उसके बाद गुजरात और महाराष्ट्र में। ये तीन राज्यों से होकर अपवाहित होता है या प्रवाह है इसका, मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र, जिसमें सर्वाधिक हिस्सा जो है इसका मध्य प्रदेश में पड़ता है। और आप यहाँ पर मानचित्र में देख भी पा रहे होंगे कि ये, आ, मध्य प्रदेश के लगभग मध्य से होकर गुजरती है और इसका सर्वाधिक हिस्सा भी जो है वो मध्य प्रदेश में पड़ रहा है। यहाँ पर इस नदी में बहुत सारे डैम मतलब बांध वगैरह बनाए गए हैं, जिसका प्रयोग यहाँ पर सिंचाई के लिए या, आ, जल विद्युत उत्पन्न करने के लिए भी किया जाता है। मतलब जल विद्युत उत्पन्न करने का भी और सिंचाई के लिए जल का भी ये एक महत्वपूर्ण माध्यम है यहाँ पर। और इसीलिए नर्मदा नदी को, आ, मध्य प्रदेश की जीवनदायिनी नदी या जीवन रेखा के नाम से भी जाना जाता है। अब हम देखेंगे कि ये, आ, जो जितनी भी नदियाँ प्रायद्वीपीय भारत की अरब सागर में गिरती हैं, तो अरब सागर में गिरने वाली प्रायद्वीपीय भारत की नदियों में ये सबसे बड़ी नदी है। इसमें एक सबसे इम्पॉर्टेंट बात, नर्मदा नदी जो है वो एक भ्रंश घाटी से होकर प्रवाहित होती है या रिफ्ट वैली से। तो बच्चों आपके मन में प्रश्न उठ रहा होगा कि भ्रंश घाटी का है, आ, क्या होती है। तो जब हम प्राकृतिक स्वरूप की चर्चा किए थे पिछली कक्षा में, तो हमने इस बात पर भी चर्चा की थी कि जब दो प्लेटें, जब दो प्लेटें आपस में, आ, ये इनमें मूवमेंट हो रहा है, ये तो हमने पढ़ा ही था, और मूवमेंट करती हुई जब ये एक दूसरे से दूर चली जाती हैं, मतलब जब दो प्लेटें, आ, प्रवाहित हो रही हैं, प्रवाहित होती हुई एक दूसरे से दूर चली गई, डाइवर्ज हो गई, तो इनके बीच में जो एक स्पेस, आ, या जो घाटी बन जाती है उसे हम रिफ्ट वैली या भ्रंश घाटी कहते हैं। इसका निर्माण, अ, तब भी होता है जब दो भूखंड, जब दो आजू-बाजू वाले भूखंड, बीच वाले भूखंड, अ, बीच वाला जो भूखंड है वो, अ, या तो स्थिर रहे और उसके अगल-बगल के जो भूखंड है वो नीचे की तरफ धंस जाएं भ्रंश के कारण और फाल्ट पड़ने के कारण, या फिर बीच वाला जो, अ, जो उसके अगल-बगल के भूखंड हैं वो स्थिर रहें और बीच वाला जो भूखंड है वो धंस जाए, तब भी इस घाटी का निर्माण होता है। तो, अ, अभी हमने कहा कि नर्मदा नदी जो है वो एक भ्रंश घाटी से होकर प्रवाहित होती है। तो हम देखते हैं कि इस नर्मदा नदी के, अ, उत्तर की तरफ विंध्याचल पर्वत है और दक्षिण की तरफ सतपुड़ा पर्वत श्रेणी है। ये दोनों पर्वत श्रेणी के बीच में एक जो भ्रंश घाटी है, इस भ्रंश घाटी से होकर ही नर्मदा नदी का अपवाह होता है। अब हम देखेंगे कि यहाँ से ये प्रवाहित होती हुई, आ, इस अपने पूरे लंबे रास्ते में, मतलब जहाँ पर वो अरब सागर में गिरती है, अरब सागर का जो खंभात की खाड़ी वाला जो क्षेत्र है जहाँ पर वो गिरती है, तो उत्पत्ति स्थान से लेकर समुद्र में मिलने तक इसकी लंबी यात्रा के दौरान ये बहुत सारे मनोरम दृश्य जो है या आकर्षक पर्यटन स्थल के जो केंद्र हैं वो निर्मित करती है। बांध तो बनाए ही गए हैं, इसके साथ ही साथ बहुत ज़्यादा हम कहें वाटरफॉल की स्थिति भी देखने को मिलती है। एक गहरे गाढ़ से होकर ये प्रवाहित हो रही, गहरी घाटी से होकर ये प्रवाहित होती है, तो आ, आ, मतलब जलप्रपात का, वाटरफॉल का भी निर्माण करती है। और इसके साथ ही साथ जो है वो यहाँ पर बहुत सारे मनोरम दृश्य यहाँ पर देखने को मिलते हैं। और इस पिक्चर से भी आप देख पा रहे होंगे, जैसे भेड़ा घाट जलप्रपात है, धुआंधार जलप्रपात एक प्रसिद्ध जलप्रपात यहाँ पर धुआंधार जलप्रपात है। जबलपुर के निकट जब ये नदी संगमरमर वाली चट्टानों के मध्य गहरी घाटी या गार्ज से होकर प्रवाहित होती है, तो इसी समय ये धुआंधार जलप्रपात का निर्माण करती है। लगभग जब ये नदी का जो जल है इस जलप्रपात के माध्यम से नीचे की तरफ गिरता है, तो चूंकि वहाँ पर चट्टाने भी जो हैं वो संगमरमर हैं या सफ़ेद चट्टाने हैं, और जब ये नीचे की तरफ इसका जल गिरता है तो एक कुहासा या धुंध जैसा, धुएं जैसा जो है सफ़ेद धुएं के समान यहाँ पर प्रतीत होता है, और इसी के कारण इस वाटरफॉल या जलप्रपात को धुआंधार जलप्रपात कहा जाता है। फिर ये नदी भड़ौच के निकट खंभात की खाड़ी में जाकर मिल जाती है। बच्चों, यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात और है कि जैसे पश्चिमी घाट के पूर्व की तरफ जो बहने वाली नदियां हैं, चूंकि एक थोड़ा लंबा रास्ता तय करती हैं और जब बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं तो उससे पहले ये डेल्टा का निर्माण करती हैं। और हिमालयन नदियों की तो हमने बात की ही थी कि ये प्रायः डेल्टा का ही निर्माण करती हैं, मतलब जितनी भी नदियां हैं वो डेल्टा बनाती हैं। लेकिन जो नर्मदा और इसके साथ ही साथ ताप्ती, जिसकी हम आगे चलकर और चर्चा करेंगे, तो ये दोनों नदियां जो हैं ये एक भ्रंश घाटी से होकर प्रवाहित होती हैं, इसलिए ये डेल्टा का निर्माण नहीं करती। एक तो मार्ग छोटा है और प्लस जो अरब सागर है वहाँ से पश्चिमी घाट एक खड़े ढाल वाला भ्रंश कगार के रूप में है, जिसके कारण इनको एक बड़ा ऐसा क्षेत्र नहीं मिल पाता ढाल नुमा जिसमें वो अपने द्वारा लाए गए अवसादों को जमा कर पाए। इसलिए एक भ्रंश कगार या भ्रंश घाटी से प्रवाहित होने के कारण जो है कगार के बाद जैसे ही ये अरब सागर में गिरती है तो आ, सीधे इसका जो जल है ये बहुत बड़े एरिया में नहीं फैल पाती और सीधे अपना जल जो है वो खंभात की खाड़ी में गिरा देती है। तो ये नदी जो है वो डेल्टा का निर्माण ना करके एस्चुरी का निर्माण करती है। एस्चुरी मतलब जहाँ पर नदी का जल जो है वो एक विस्तृत क्षेत्र में नहीं फैलता है, अवसादों का जमाव नहीं होता है और सीधे उसका जल जो है वो जाकर सागर या महासागर के जल में विलीन हो जाता है, हम उसे एस्चुरी कहते हैं। तो नर्मदा नदी जो है वो एस्चुरी का निर्माण करती है। अब हम इसकी सहायक नदियों के बारे में भी बात कर लें तो नर्मदा नदी की प्रमुख सहायक नदी जो है वो ओरिसन है और ओरिसन के अलावा भी इसकी अन्य जो सहायक नदियां हैं वो तवा, बसेर, दूधी, शक्कर, हिरन, ये जो हैं ये इसकी अन्य महत्वपूर्ण सहायक नदियां हैं। बच्चों, जैसे गंगा अपवाह तंत्र को हमने पढ़ा था और हमने उसमें देखा था कि उसके नाम पर गंगा नदी के संरक्षण के लिए, उसकी सुरक्षा के लिए नमामि गंगे परियोजना का निर्माण किया गया है। ठीक इसी प्रकार नर्मदा नदी के संरक्षण के लिए यहाँ पर नमामि नर्मदे परियोजना जो है वो चलाई जा रही है। तो आइए इस पर हम चर्चा कर लेते हैं, ये क्या परियोजना है।
नमामि देवी नर्मदे परियोजना। मध्य प्रदेश में नर्मदा नर्मदा नदी का सर्वाधिक हिस्सा आता है और ये वहाँ की जीवन रेखा मानी जाती है। लेकिन बीते कुछ वर्षों के दौरान इस नदी का अत्यधिक दोहन और प्रदूषित होने से कई जगह नदी का पानी अत्यंत दूषित हो गया है और इसमें पानी की मात्रा भी कम होने लगी है। इसी समस्या से निजात पाने के लिए मध्य प्रदेश शासन के द्वारा 11 दिसंबर से 144 दिन तक चलने वाली नर्मदा परिक्रमा पद यात्रा के एक बड़े अभियान की शुरुआत की गई है, जिसे नमामि देवी नर्मदे का नाम दिया गया है। इसके जरिए किनारों पर रहने वाले लोगों को इससे जोड़ा जाएगा और नदी को साफ रखने के लिए जागरूकता पैदा की जाएगी।